बच्चों, मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ question number 87 of the book Ts Grewal, chapter is accountingforsharecapital, edition of the book is 2020, मगर ये क्वेश्चन आपको 2021 एडिशन और 2022 एडिशन में भी मिल जाएगा। ये क्वेश्चन 2013 के बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है, कंपार्टमेंट वाला एग्जाम में। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि Raja ltd ने एप्लीकेशन मंगाई है फॉर इशूइंग 50,000 shares और, अ, शेयर की फेस वैल्यू 10 रुपये है और कंपनी पैसे कुछ इस तरह से ले रही है, 3 एप्लीकेशन पे, 5 allotment पे और 2 जो है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे। पब्लिक ने अप्लाई किया 70,000 shares के लिए और सभी को shares दे दिए गए ऑन pro rata basis, यानी कंपनी ने 70,000 shares मांगने वालों को 50,000 shares दे दिए ऑन pro rata basis, यानी हर 7 मांगने वाले को 5 शेयर दिए गए होंगे और जो भी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन मनी इनका आया हुआ होगा वो allotment में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। फिर यहाँ पे इन्होंने 2 डिफॉल्टर के बारे में बताया। पहले डिफॉल्टर का नाम है Ramesh. Ramesh ने जो है 700 shares के लिए अप्लाई किया था। इसके 700 shares जो हैं वो अप्लाइड shares हैं। And he did not pay the allotment money, यानी इसने एप्लीकेशन के 3 रुपए तो दे दिए मगर allotment के 5 रुपए नहीं दे पाया और इसका शेयर इमीडिएटली आफ्टर allotment forfeit कर लिया गया, यानी कि इससे ये जो 2 रुपए की कॉल है ये मांगी ही नहीं गई। क्लियर है बच्चों? फिर उन्होंने एक और डिफॉल्टर के बारे में बताया। जब इन्होंने इसका शेयर फॉरफीट किया उसके बाद जाके final first and final call करी, तब एक और डिफॉल्टर आ गया Adhar, और जो Adhar है उसने एप्लीकेशन भी दे दिया है, allotment भी दे दिया है, मगर उसने फर्स्ट एंड फाइनल कॉल नहीं पे करी है 2 रुपए की। इसका शेयर फॉरफीट किया गया after the second and final call, sorry first and final call, क्योंकि सेकंड एंड फाइनल कॉल तो है ही नहीं कोई। और फिर ये कहा गया कि जितने भी शेयर फॉरफीट हुए हैं उनमें 900 shares रीइश्यू करे गए हैं, 900 forfeited shares को रीइश्यू किया गया है। क्लियर बच्चों? At the rate rupees 8 per share as fully paid up. ठीक है बच्चों, और ये भी कहा गया कि ये forfeited shares में सारे shares जो हैं Ramesh के इंक्लूडेड होंगे और जो बचे हुए shares होंगे वो Adhar के होंगे। यानी अगर कम शेयर रीइश्यू हुए हैं तो वो कम शेयर Adhar के ही, अ, रीइश्यू हुए होंगे, बिकॉज Ramesh के जितने भी शेयर फॉरफीट किए गए थे वो सारे के सारे रीइश्यू हो गए हैं। आइए अब बच्चों इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं।
तो बच्चों सॉल्यूशन का की जो एंट्रीज हैं उनको पास करने से पहले ये एक छोटा सा प्रोराटा टेबल बना लीजिएगा। सबसे पहला कॉलम बनाएगा कैटेगरी का, जो कि यहाँ पर है प्रोराटा, क्योंकि यहाँ पर एक ही कैटेगरी है और वो प्रोराटा कैटेगरी है। पार्शियल कैटेगरी या प्रोराटा कैटेगरी कह सकते हैं। ये वो कैटेगरी होती है जहाँ पर लोग मांगते ज़्यादा shares हैं मगर उनको मिलते कम shares हैं। क्लियर बच्चों? दूसरा कॉलम होता है शेयर सप्लाइड का, जैसे कि यहाँ पर इनके द्वारा शेयर सप्लाइड किए गए थे सत्तर हज़ार। तीसरा कॉलम होता है shares इशूड का या shares allotted का, जो कंपनी ने इशू किए थे पचास हज़ार, यानी इनको पचास हज़ार shares दिए गए हैं, यानी हर सात मांगने वाले को पचास शेयर दिए गए हैं, पाँच शेयर दिए गए हैं, सॉरी सात को पाँच। अगला कॉलम जो है वो एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड का है। इसके लिए अप्लाइड shares को एप्लीकेशन मनी पर शेयर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो कि रुपीज़ थ्री पर शेयर है। तो एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड जो कि रुपीज़ में आएगा निकलकर, ये आएगा दो लाख दस हज़ार रुपये। क्लियर है बच्चों? फिर अगला कॉलम होता है कि कितना पैसा शेयर कैपिटल में गया होगा। तो देखिए बच्चों, शेयर कैपिटल में उतने ही शेयर का पैसा जाएगा जितने shares कंपनी ने इशू किए हैं, और वो किए हैं पचास हज़ार into application money rupees three पर शेयर, तो पचास हज़ार इंटू तीन डेढ़ लाख यहाँ डाल दीजिए। अब इनका फालतू पैसा बचा हुआ है साठ हज़ार, दिस माइनस दिस, वो allotment में जाएगा ही जाएगा। बस एक छोटी सी चेकिंग जरूर कर लीजिए, बहुत काम आती है, क्योंकि हो सकता है कभी कभार फालतू पैसा इतना हो कि वो allotment को ही पार कर जाए, तो एक छोटी सी चेकिंग करनी है। इनके अलॉटेड शेयर को allotment मनी से मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। अलॉटेड शेयर है पचास हज़ार, allotment मनी है आपका रुपीज़ पाँच पर शेयर, तो वो हो गया ढाई लाख रुपए। यानी इनके allotment की जो कैपेसिटी है पे करने की वो ढाई लाख रुपए है और फालतू पैसा सिर्फ साठ हज़ार है। ठीक है बच्चों, तो इनमें से जो भी कम होता है, जो एक्सेस मनी और जितना अमाउंट ड्यू allotment है इन लोगों से, जो कम होगा वो allotment में जाएगा। तो अंडरस्टूड है यहाँ पे कौन जाएगा allotment में, साठ हज़ार। क्लियर है बच्चों? तो ये टेबल आपका कंप्लीट हो गया। और आपकी जो शुरू की दो एंट्रीज होती हैं वो इसी टेबल पे बेस्ड होती हैं। आइए बनाते हैं वो दो एंट्रीज। तो बच्चों ये जो हमारी पहली एंट्री है bank account debit to share application account, ये बनती है with the amount of total application money received, जो आपको नजर आ रहा है ये रहा दो लाख दस हजार रुपये। ठीक है बच्चों, तो यही अमाउंट यहाँ पे फिल कर दीजिए दो लाख दस हजार को। ठीक है बच्चों, तो अब जो हमारी सेकंड एंट्री बनेगी, इस पैसे को कहाँ कहाँ ट्रांसफ़र करना है उसकी, तो पहले मैं आपको ओरली समझा देता हूँ, फिर आप एंट्री देख भी लीजिएगा। जब हम सेकंड एंट्री बनाएंगे तो ये दो लाख दस हज़ार रुपये में से आप जानते हैं एक लाख पचास हज़ार कैपिटल में जाएगा जो आपको यहाँ नज़र आ रहा है, और साठ हज़ार जो है शेयर allotment में जाएगा। तो शेयर एप्लीकेशन अकाउंट तो डेबिट हो जाएगा, उसके अलावा शेयर कैपिटल अकाउंट एक लाख पचास हज़ार और शेयर allotment अकाउंट साठ हज़ार वो क्रेडिट हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, एक लाख पचास हज़ार शेयर कैपिटल में और साठ हज़ार जो है वो शेयर allotment में जाएंगे।
तो देख लीजिए बच्चों, ये शेयर एप्लीकेशन अकाउंट जो है डेबिट हुआ दो लाख दस हज़ार से, ये वही दो दस है जो हमें रिसीव हुआ है। उसमें से एक पचास गया कैपिटल में, जो मैंने आपको समझाया था, कैपिटल में एक पचास ही जा सकता है जितने शेयर इशू किए गए थे बाय द कंपनी, और साठ हज़ार जाएगा शेयर allotment में। क्लियर बच्चों? आगे जाके allotment कितने भी अमाउंट से ड्यू होगी उसमें से साठ हज़ार रुपये कम ही मिलने हैं कंपनी को, क्योंकि वो पहले ही कंपनी के पास एप्लीकेशन से allotment ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। क्लियर बच्चों? अब आइए एंट्री पास करते हैं रिलेटेड टू allotment. तो बच्चों ये जो allotment ड्यू कराया जाएगा वो पचास हज़ार शेयर से ड्यू कराया जाएगा। ठीक है बच्चों, बेशक सत्तर हज़ार शेयर्स के लोगों ने अप्लाई किया, लेकिन अब कंपनी ने उनको पचास हज़ार शेयर्स ही दिए थे केवल, तो आगे की जो एंट्रीज बनाई जाएंगी वो पचास हज़ार शेयर से ही बनाई जाएंगी। और allotment मनी पाँच रुपये पर शेयर है, तो allotment हो जाएगा ढाई लाख रुपए जो ड्यू कराया जाएगा। क्लियर बच्चों? तो ये ढाई लाख कैसे आया? पचास हज़ार इंटू पाँच, ढाई लाख। क्लियर बच्चों? अब पास करेंगे allotment के रिसीविंग की एंट्री, लेकिन हम जानते हैं कि allotment की रिसीविंग के टाइम पे जो हमारा डिफॉल्टर है Ramesh, उसने allotment नहीं पे किया, तो allotment के रिसीविंग के टाइम पे एंट्री बनाई जाएगी bank account debit, calls in arrears account debit to share allotment account. Clear बच्चों? अब इसमें अमाउंट कैसे कैसे आएंगे और वो Ramesh का अरियर कैसे कैसे आएगा, आइए अब वो देखते हैं। तो बच्चों ये जो allotment की रिसीविंग की एंट्री है, ये मैंने एंट्री बना ली है, साथ साथ इसके अमाउंट भी फिल कर दिए हैं। मैं आपको समझा रहा हूँ ये एंट्री जो है इसके अमाउंट कैसे भरे गए। Allotment हमने दो पचास से ड्यू कराई थी, मगर हम जानते हैं कि साठ हज़ार रुपये जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी था वो allotment ट्रांसफ़र कर दिया गया था। तो दो पचास में से साठ तो वो माइनस हो गया, इसलिए allotment जो क्रेडिट किया गया वो केवल एक नब्बे से किया गया। दो पचास में से साठ हज़ार रुपये जो सेकेंड एंट्री में आपने शेयर एप्लीकेशन के एक पचास कैपिटल में डाले थे और साठ हज़ार रुपये allotment में डालते, वही साठ हज़ार रुपये माइनस कर दिए, या यहाँ पर आया एक लाख नब्बे हज़ार रुपये। अब ये कॉल्स इन अरियर जो है Ramesh का निकाला है मैंने उन्नीस सौ रुपये। अब आइए ये उन्नीस सौ रुपये कैसे आया ये आपको मैं समझा देता हूँ बच्चों। बच्चों सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा उस अलॉट, क्या कहते हैं, Ramesh का allotment का अरियर निकालने के लिए हमें पहले ये पता करना पड़ेगा कि Ramesh को आखिर कितने शेयर अलॉट किए गए थे, बिकॉज उसके अलॉटेड शेयर तो हमें पता ही नहीं कितने हैं। उसके अप्लाइड शेयर हमें दे रखे हैं सात सौ रुपये, सात सौ शेयर्स। तो उसके अलॉटेड शेयर निकालने के लिए उसकी कैटेगरी के अलॉटेड शेयर जो कि पचास हज़ार हैं टोटल, और अप्लाइड शेयर जो कि सत्तर हज़ार है वो नीचे रखिए। अब पचास ऊपर और सत्तर नीचे क्यों आया? क्योंकि हमें उसके अलॉटेड शेयर निकालने हैं, तो उसकी कैटेगरी के अलॉटेड शेयर ऊपर रखे गए, अप्लाइड शेयर नीचे। जो निकालने होते हैं उसी के टोटल ऊपर रखने हैं। अगर अलॉटेड निकालने हैं तो अलॉटेड का टोटल ऊपर रखना है, अप्लाइड निकालने हैं तो अप्लाइड का टोटल ऊपर रखना है। लेकिन फिलहाल अलॉटेड निकालने हैं अलॉटेड का टोटल ऊपर उसी कैटेगरी का, अप्लाइड का नीचे, इनटू जितने इसके अप्लाइड शेयर्स थे।
तो इससे इसके अलॉटेड शेयर 500 निकल आए। क्लियर बच्चों? इसका मतलब Ramesh के अलॉटेड शेयर 500 है। इससे मैं एक बात और पता चल गई कि Ramesh ने 200 shares का पैसा एक्स्ट्रा दिया होगा, क्योंकि उसने तो अप्लाई किए थे 700, तो एप्लीकेशन जो पे किया होगा वो 700 शेयर के हिसाब से किया होगा, 700 इंटू तीन इक्कीस सौ रुपये। लेकिन उसको मिले थे केवल 500 शेयर, तो 500 शेयर के हिसाब से तो पैसा बैठता है केवल 1500 रुपये। अब उसके जो एक्स्ट्रा 600 रुपये हैं वो आगे ट्रांसफ़र हो गए होंगे allotment में। इस बात को लिख भी लेते हैं बच्चों। ये देख लीजिए बच्चों, excess application money transfer to share allotment, ये मैं केवल Ramesh का निकाल रहा हूँ। तो Ramesh ने मांगे थे पाँच सात सौ शेयर, उसे मिले थे पाँच सौ शेयर, तो उसने दो सौ शेयर का पैसा एक्स्ट्रा दे रखा है इनटू एप्लीकेशन मनी जो कि रुपीज़ थ्री पर शेयर थी। इसका मतलब इसका छः सौ रुपये पहले से ही एप्लीकेशन से allotment में आया हुआ है। अब इसको allotment में देने हैं पाँच सौ शेयर के पैसे देने हैं पाँच रुपये के हिसाब से, क्योंकि allotment पाँच है, तो पाँच सौ इंटू पाँच होता है ढाई हज़ार। Allotment का टोटल अमाउंट ड्यू जो है वैसे ले आ जाना है वो ढाई हज़ार है, छः सौ इसके पहले से आए हुए हैं, यानी इसे allotment पे देने थे केवल उन्नीस सौ रुपये, जो दे नहीं पाया, तो इसका एरियर भी हो गया उन्नीस सौ रुपये। आप समझ में आया बच्चों मैंने एंट्री में उन्नीस सौ क्यों लिखा? आइए इस बात को वर्किंग में लिख भी लेते हैं। तो इसका कॉल्स इन अरियर आया बच्चों, देखिए कैसे, पाँच सौ शेयर इसके पास हैं, अलॉटेड शेयर इसके, पाँच रुपये की allotment मनी है, तो ढाई हज़ार रुपये देने चाहिए थे, जिसमें से छः सौ इसके पहले ही एप्लीकेशन से allotment में आ चुके हैं, ये रहे, इसे हटा दिया गया, तो इसका मतलब इसे देने हैं उन्नीस सौ रुपये allotment पे, जो ये नहीं दे पाया। इसकी वजह से allotment का अरियर उन्नीस सौ आया है बच्चों। अब देख लीजिए बच्चों allotment के रिसीविंग एंट्री, शेयर allotment में वन नाइन्टी क्यों आया, दो पचास में से साठ जो पहले के आए हुए थे वो माइनस कर दिए, उन्नीस सौ Ramesh का अरियर वो माइनस कर दिया, तो बैंक का net amount receive on allotment आ गया one lakh eighty eight thousand one hundred. आइए अब करेंगे Ramesh के शेयर फॉरफीट, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया था कि Ramesh के share immediately after allotment forfeit हो गए हैं। ये देखिए बच्चों, Ramesh के शेयर फॉरफीट करने की entry, share capital account debit हुआ है फोर थाउजेंड से। अब ये फोर थाउजेंड से क्यों डेबिट हुआ है वो बता रहा हूँ बच्चों। Ramesh के पास है पाँच सौ shares, दिख रहा है बच्चों, Ramesh के पास कितने shares हैं, पाँच सौ। अब तक उससे एप्लीकेशन और allotment ही मांगा गया है, जिसमें से एप्लीकेशन उसने दे दिया है, allotment उससे, आ, उसने नहीं दिया, और आखिरी कॉल उससे अभी मांगी ही नहीं गई है। तो called up value of the share is rupees eight per share, तो पाँच सौ उसके शेयर थे, आठ से इंटू कर दिया, ये आ गया चार हज़ार। कॉल्स इन अरियर जो हमने अभी allotment रिसीविंग के टाइम पे निकाला था उसका वर्किंग नोट से अरियर वो यहाँ लिख दिया। तो अंडरस्टूड है उसका दिया हुआ पैसा इक्कीस सौ रुपये है, जो कंपनी इसको लौटाएगी नहीं, क्योंकि ये पैसा फॉरफीट हो जाता है, कंपनी उसको अपने पास रख लेती है, डिफॉल्टर को वापस नहीं करा करती है। तो इस तरह से ये बन गई Ramesh के शेयर फॉरफीट करने की एंट्री।
अब करेंगे हम फर्स्ट कॉल बनाने की entry, first and final call बनाने की, मांगने की। याद रखिएगा बच्चों, वैसे ही कंपनी का पचास हज़ार शेयर है, लेकिन कंपनी ने पाँच सौ शेयर Ramesh के फॉरफीट कर लिए हैं, तो आखिरी कॉल जो की जाएगी वो forty nine thousand five hundred share से की जाएगी at the rate rupees two per share. ये देख लीजिए बच्चों, first and final call due कराने की एंट्री वो आई नाइन्टी नाइन थाउजेंड से। क्यों? बिकॉज नंबर ऑफ शेयर है फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, अब केवल पचास हज़ार नहीं है और दो रुपये की फर्स्ट एंड फाइनल कॉल है। तो forty nine thousand five hundred into rupees two करेंगे तो आपका नाइन्टी नाइन थाउजेंड ही आएगा। तो क्लियर बच्चों, ये आपका नाइन्टी नाइन थाउजेंड क्यों आया? क्लियर? अब आइए इसकी रिसीविंग की एंट्री करते हैं। और रिसीविंग की एंट्री पर ध्यान रखिएगा कि Adhar ने जिसके पास पाँच सौ शेयर्स थे फर्स्ट एंड फाइनल कॉल नहीं पे करी है, तो पाँच सौ इंटू दो Adhar का अरियर हो जाएगा हज़ार रुपये। जैसे नॉर्मल तरीके से अरियर निकालते हैं फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का, वैसे ही अरियर निकाला जाएगा। वो थ्री स्टेप वर्किंग केवल allotment का अरियर निकालते समय करी जाती है, क्योंकि वहाँ कुछ पैसा पहले ही आया हुआ होता है डिफॉल्टर का। यहाँ पर डिफॉल्टर का पैसा पहले से कुछ नहीं आया हुआ, दैट्स वाई इसका अरियर सिंपल तरीके से निकलेगा। ये देख लीजिए बच्चों, first and final call receiving की एंट्री नाइन्टी नाइन ड्यू कराया था, नाइन्टी नाइन से इसको क्रेडिट किया, हज़ार कॉल्स इन अरियर में आया, पाँच सौ शेयर Adhar के थे तो पाँच सौ इंटू दो सिंपल, ये आ गया उसका कॉल्स इन अरियर। ठीक है बच्चों, और बैंक में आ गया बचा हुआ नाइन्टी एट थाउजेंड। अब Adhar के शेयर भी फॉरफिट कर लिए जाएंगे, तो आइए अब एंट्री बनाते हैं Adhar के शेयर फॉरफिट करने की। देखिए बच्चों, जब Adhar के शेयर फॉरफिट करेंगे तो शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा पाँच हज़ार से, अरियर आएगा हज़ार रुपये, और शेयर फॉरफिट अकाउंट या फॉरफिट शेयर अकाउंट में हम लिख सकते हैं, उसमें आएगा चार हज़ार रुपये। कैपिटल पाँच हज़ार क्यों आया, मैं रीज़न देता हूँ आपको बच्चों। शेयर दस रुपये का है और उससे सारा पैसा मांगा जा चुका है, जिसमें से आठ वो दे चुका है, दो उसने नहीं दिए, तो शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट हो जाएगा। जब शेयर फॉरफिट करते हैं तो शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट होता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो पाँच सौ इंटू पूरे दस, पाँच हज़ार, पाँच सौ इंटू दो जो उसने नहीं दिए वो यहाँ आ गए हज़ार, और पाँच सौ इंटू आठ, चार हज़ार जो उसने दे दिए थे। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से Adhar के शेयर भी फॉरफिट हो गए। यहाँ मैं बता दूं बच्चों, अब हमारे पास टोटल फॉरफिट के हुए शेयर हज़ार हो गए हैं, पाँच सौ Ramesh के और पाँच सौ ही Adhar के। Ramesh का फॉरफिट किया हुआ पैसा इक्कीस सौ रुपये है, आप चेक कर सकते हैं। Ramesh की जब फॉरफीचर की एंट्री करी है हमने तो उसमें इक्कीस सौ रुपये फॉरफिट शेयर अकाउंट में डाले थे, और Adhar के फॉरफिट अमाउंट है चार हज़ार रुपये, ये तो आपको यही नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये हज़ार शेयर के इकसठ सौ रुपये हैं, इक्कीस सौ उसके और चार हज़ार उसके। लेकिन रीइशू जो हुए हैं वो हज़ार शेयर नहीं हुए हैं, वो हुए हैं केवल नौ सौ शेयर्स, जिन्हें आठ रुपये पर शेयर का बेचा गया है।
और फुली पेड अप मानते हुए बेचा गया है, यानी कि दस रुपये का शेयर मान के आठ का बेचा गया है। तो यानी ये शेयर दो रुपये डिस्काउंट पे रीइशू हुए हैं, नौ सौ शेयर्स। तो आइए इनको रीइशू करने की एंट्री करते हैं, फिर गेन निकालने की एंट्री करेंगे। गेन निकालते वक्त ये चीज़ मैटर करती है कि किसके कितने शेयर इशू हुए थे। रीइशू निकालते समय, रीइशू करते समय तो बस नंबर ऑफ शेयर रीइशूड और रीइशू प्राइस पता होना चाहिए, फुली पेडअप है या नहीं है ये पता होना चाहिए, कितना पेडअप माना गया ये पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो आइए पहले रीइशू की एंट्री कर लेते हैं। देखिए बच्चों, रीइशू की एंट्री तो होगी bank account debit, share forfeited account debit to share capital account. नौ सौ शेयर रीइशू करे, दस रुपये का हमने माना है कि वो पेडअप है, क्योंकि फुली पेडअप का मतलब फेस वैल्यू होती है जो शेयर कैपिटल में क्रेडिट की जाती है। ये कंपनी मान रही है कि दस रुपये मिल चुके हैं, तो नौ सौ इंटू दस नौ हज़ार। बैंक में वो पैसा लिखिए जितने का उन्हें सच में बेचा गया है, क्योंकि फुली पेडअप मान के बेचा गया है, यानी मान लिया कि दस आ गए हैं मगर रियल में आए हैं कितने रुपए, केवल आठ रुपये। तो नौ सौ इंटू आठ सेवन टू हंड्रेड यहाँ लिखिए। अब दस की चीज़ आठ में बेच रहे हो, जितना डिस्काउंट दिया जाएगा वो फॉरफिट शेयर अकाउंट से कवर होगा, नौ सौ इंटू दो अट्ठारह सौ रुपये। क्लियर बच्चों? तो ये हमारी एंट्री हो गई री इशू की। क्लियर बच्चों? नौ सौ इंटू आठ बैंक में, नौ सौ इंटू दो फॉर शेयर फॉरफिट अकाउंट में, क्योंकि डिस्काउंट जो दिया जाता है वो शेयर फॉरफिट अकाउंट से कवर करके दिया जाता है। ठीक है, शेयर फॉरफिट अमाउंट शेयर या फॉरफिट शेयर अकाउंट का जो पैसा होता है वो डिस्काउंट ऑन रीइशू देने के लिए ही यूज़ किया जाता है, जो हम कर रहे हैं। अब रही बात गेन निकालने की, गेन तो हुआ है पक्का इन शेयर्स पे हमें। अब कितना गेन हुआ है वो हम निकालेंगे और इससे जुड़ी हुई एंट्री पास करेंगे। आइए हम निकालते हैं गेन कि वो गेन कैसे आया और कितना आया। तो गेन निकालने के लिए बच्चों इस छोटा सा इस वर्किंग को समझ लीजिएगा बच्चों। ये Ramesh के 500 शेयर हैं, ये Adhar के 500 शेयर हैं, ये Ramesh का forfeited अमाउंट है 2100। आप फॉरफीचर वाली एंट्री में जाके चेक कर सकते हैं, जब Ramesh के फॉरफिट किए थे तो वहाँ इक्कीस सौ रुपये क्रेडिट किया था फॉरफिट शेयर में। और ये Adhar के फॉरफिट अमाउंट है चार हज़ार, तो टोटल फॉरफिट शेयर हुए थे हज़ार। अब मैं जो लिखे हैं वो है रीशूट शेयर्स। तो रीशूट शेयर जो है वो नौ सौ हैं, जिसमें साफ कहा था Ramesh के सारे शेयर इंक्लूड हैं, यानी पूरे पाँच सौ। तो अंडरस्टूड है Adhar के चार सौ शेयर ही रीशू हो पाए होंगे। तो यह है फॉरफिट शेयर, ये उनका फॉरफिट अमाउंट, ये है रीशूट शेयर्स। अब हम निकालेंगे इन रीशूट शेयर्स का फॉरफिट अमाउंट। वो निकालने का तरीका बहुत आसान होता है बच्चों। फॉरफिट शेयर को मैं फर्स्ट कॉलम का नाम देता हूँ, फॉरफिट अमाउंट को सेकंड कॉलम का, रीइशूड शेयर को मैं थर्ड कॉलम का अमाउंट देता हूँ। और जब अब हम निकालेंगे रीइशूड शेयर का फॉरफिटेड अमाउंट, जिसे मैं कॉलम नंबर फोर कह रहा हूँ, इसका फॉर्मूला होता है third column into second column upon first column.
ठीक है बच्चों, third column into second column upon first column, three into two upon one, three into two upon one, three into two upon one. Clear बच्चों? तो पाँच सौ इंटू इक्कीस सौ अपॉन पाँच सौ करोगे तो ये इक्कीस सौ ही आ जाएगा। चार सौ इंटू चार हज़ार अपॉन पाँच सौ करोगे तो ये बत्तीस सौ आ जाएगा। करके देख लीजिएगा। वैसे लॉजिक ये होता है कि पाँच सौ शेयर का अगर चार हज़ार है तो चार सौ शेयर का कितना पैसा होगा, फॉरफिट अमाउंट। तो रीइशूड शेयर का फॉरफिट अमाउंट इस तरह से निकल जाता है। अगर आप इस लॉजिक को समझ लें तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फॉर्मूला आपको बता ही दिया मैंने, three two two point one कर दीजिएगा। Fourth column is equal to third column into second column upon first column. तो इससे रीइशूड शेयर का फॉरफिट अमाउंट निकल आता है। पहले फॉरफिट शेयर लिखिए, उनका फॉरफिट अमाउंट लिखिए, फिर रीइशूड शेयर लिखिए, उनके फॉरफिट अमाउंट निकाल लीजिए इस फॉर्मूले से, third column into second column upon first column. तो रीइशूड शेयर का फॉरफिट अमाउंट है तिरपन सौ रुपये। इनमें हमने डिस्काउंट दिया है अट्ठारह सौ रुपये का, क्योंकि नौ सौ शेयर रीइशू किए हैं, दो रुपये डिस्काउंट पर शेयर पे इशू किए हैं। आप चेक कर सकते हैं रीइशू के एंट्री में जितना डिस्काउंट हमने शेयर फॉरफिट अकाउंट से कवर किया है ये वो डिस्काउंट है। इस डिस्काउंट ऑन रीइशू को हमें माइनस करना है तो हमारा गेन आ जाएगा रुपीज़ थर्टी फाइव हंड्रेड। ये आ गया हमारा गेन ऑन रीइशू। ठीक है बच्चों, जब भी दो लोगों के शेयर्स रीइशू होंगे और किसी के भी शेयर अगर पूरे रीइशू नहीं होते तो इस फॉर्मूले से निकाल लीजिएगा, कभी भी गलत नहीं आएगा। पहले उनके फॉरफिट शेयर लिखिए, फिर उनके फॉरफिट अमाउंट लिखिए, फिर इनके रीइशूड शेयर लिखिए, फिर रीइशूड शेयर का प्रोपोर्शनेट फॉरफिट अमाउंट निकालने के लिए fourth column is equal to third column into second column upon first column. इससे इनका ये निकल आएगा अपने आप ही। Forfeit share, forfeit amount, reissued share और रीइशूड शेयर का फॉरफिट अमाउंट या proportionate forfeit amount. Proportionate forfeit amount को जोड़ना है और उसमें से discount on reissue forfeit share minus करना है, उससे आपका गेन ऑन रीइशू आ जाएगा। अब तो एक छोटा सा काम रह गया, बस एंट्री पास करना। आइए वो भी पास कर लेते हैं गेन ऑन रीइशू की। तो ये रही बच्चों gain on reissue of forfeit share की entry. Share forfeit account debit हो जाएगा और कैपिटल रिजर्व अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि ये कैपिटल गेन होता है, कैपिटल गेन को कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करना चाहिए, इसलिए ये एंट्री बनाई जाती है। शेयर फॉरफिट अकाउंट जो भी गेन ऑन रीइशू होता है वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देता है। क्लियर बच्चों? तो इस तरह से एक क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन अच्छी तरह से समझ में आया होगा। थैंक यू बच्चों for watching this particular video.